मध्यप्रदेश के मुखे मंत्री डॉक्टर मोहन यादव हर्दा ब्लास्ट में घायल हुए मरीजों से मुलाकात करने के लिए हमीद्य अस्पताल महचे उन्होंने एक-एक मरीज के हाल चाल जाने और बहतर इलाज के निर्देश भी दिये मुखे मंत्री डॉक्टर मोहन यादव पहले ही इस बात को कह चुके हैं कि दोशियों के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी इस फैक्टरी हार्से में करीब 200 से जादा लोग घायल हो गए हैं चबकि 11 लोगों की जान जा चुकी है महीं बता दे कि मंगलवार को हर्दा की पटा का फैक्टरी में हुए विस्पोर्ट को लेकर मुखे मंत्री से लेकर प्यदान मंत्री नरेंडर मोडी ने भी दुख जताया मुखे मंत्री डॉक्टर मुहन्यादव खुर इस हार्से की मॉनिटरिंग कर रहे हैं और उन्होंने अधिकारियों का जाज कमिटी भी बना दी है मरीज यहां बलाए गए थे उसमें से एक नहीं रहे 11 मरीज हमारे यहां है और सरकार सारे प्रबन्यन कर रहे है हर आलत में जो भी जखाये ले और करीब करीब सभी होंस में दो के आपरेशन चल रहा है नो लोगों से में मिलके आया हूँ और जिस प्रकार की जानकारी हम सो को है लगवाग 11 लोग दिवंगत हुए है और इस संबन में अभी भी जहां गटना गटी माल रेस्क्यू चली रहा है और पोशिश कर रहे है कि पूरी गटना के बारे में जैसे सब को जानकारी है कि मैंने अभी पांच बजे पूरे प्रदेश के सभी जिलों की भी विसी लिये और इस प्रकार की जो भी आडिनेस वेक्ट्री हो याज जिस प्रकार से जहां इसी संभाव ना रहती हूं सब पे कल तक निरेक्षिन रिपोर्ट मांगी है और मैं कल स्वें विदान सभा के ब कि गया रहा है जायच के आदेश दिये हैं उसके बाद बताएं कि से 100% करेंगे कड़ी कारवाई करेंगे और कारवाई इसी करेंगे कि उनको भी याद रहे